दोस्तों, cyborg adda में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि हम लोग अलग अलग तरह की जानकारियाँ इस चैनल्स के माध्यम से प्राप्त करते हैं, आज हम लोग एक चिट्ठी के महत्वपूर्ण अंग पिन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आज के समय में चिट्ठी की जगह एसएमएस और व्हाट्सएप ने ले लिया है, लेकिन आज भी कम्युनिकेशन के माध्यम में पोस्ट ऑफिस का अपना ही एक अलग महत्व है। Lord Dalhousie को मॉडर्न इंडियन पोस्टल सर्विस का जनक माना जाता है, जिन्होंने इसे यूनिवर्सल सर्विस के रूप में प्रस्तुत किया। चिट्ठी या पत्र का एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचने में pin code का एक अलग ही महत्व है। postal index number छह अंकों का होता है। ये pin code system Shri Ram Bhikhaji Welingkar ने बनाया था, जिसे 15 अगस्त 1972 को तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया। आइए दोस्तों, अब आपको pin code के अंकों की पहेली को बताते हैं। फ्रेंड्स, किसी भी जगह का pin code छः अंकों का होता है। प्रत्येक अंक का एक खास मतलब होता है। जैसे पहला अंक बताता है कि pin code किस राज्य का है, जैसे बिहार, यूपी या एमपी या अन्य राज्य का। दूसरे दो अंक ये बताते हैं कि राज्य के किस उपक्षेत्र का कोड है। अगले तीन अंक बताते हैं कि यह ऐसे डाकघर का कोड है जहां से डाक बांटी जाती है। माना कि किसी जगह का code eight four double three two nine है, तो यहाँ एट राज्य कोड है, फिर फोर थ्री यह राज्य के उपक्षेत्र का कोड है और थ्री टू नाइन कोड जिससे ये पता चलता है कि किस डाकघर द्वारा डाक बांटी जाएगी। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने पिन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की। ये एक छोटी वीडियो है जिसे आप लोग शेयर करें, लाइक करें और बच्चों को एक नई जानकारी के साथ एक ऊर्जा प्रदान करने में आप सहयोग करें और cyborg adda को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Thank you and once again thanks.